राम मंदिर ट्रस्ट को मंजूरी मिलने पर उत्तराखंड के पूर्व सीएम हरीश रावत ने BJP पर आरोप लगाते हुए कहा कि जिस मुद्दे पर पूरा देश साथ खड़ा था, ऐसे मुद्दे पर ट्रस्ट निर्माण का फैसला ऐसे समय पर किया गया जब दिल्ली में चुनाव है। इससे साफ लगता है कि BJP वाले राजनीति करना चाहते हैं। तो आपको बता दें कि राम मंदिर ट्रस्ट के गठन को लेकर पूर्व सीएम का ये बयान है, उन्होंने सरकार पर निशाना साधा है। हरीश रावत ने BJP सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा है कि जिस पे पूरा देश साथ खड़ा है उस पे भारतीय जनता पार्टी राजनीति करना चाहती है। उनका आरोप है कि ट्रस्ट का गठन, ट्रस्ट के गठन का ऐलान ऐसे समय पे किया गया है जब दिल्ली में चुनाव है। ऐसे में साफ अंदाजा लगाया जा सकता है कि BJP राजनीति करना चाहती है।
देखिए, वो हमेशा राजनीति करेंगे और इसीलिए उन्होंने election से जो वोट पड़ने जब दिल्ली का मतदाता जा रहा है उससे पहले निर्णय लिया है, क्योंकि उनके बाद दिल्ली के मतदाता के पास कुछ कहने को नहीं है। लेकिन एक बात सारे देश के मानस में साफ है, अब राम के नाम पर जो राजनीति करेगा, चाहे वो न्यास घोषित करने की राजनीति हो या कोई और राजनीति हो, जनता उसको फटकार लगाएगी।